और ये देखिए बारह बजने वाला है और मैं सोच रही हूँ मैं रसगुल्ले और दही बड़े भी दोनों प्रिपेयर कर लूँ, क्योंकि सुबह टाइम नहीं मिल पाएगा। और ये देखिए बाहर मैं एक आई आ, कपड़े लेने के लिए, क्योंकि बाहर में ही था एक किचन का कपड़ा। तो रात में कुछ इस तरह से व्यू लग रहा है, मैं सोची आप लोग से भी <laughs> इसे शेयर करूं। तो ये देखिए रात में सब सो चुके हैं, कुछ खिड़कियों से लाइट आ रही है जो बना रहे हैं लोग। तो ये देखिए मैं गुलाब जामुन बनाने की तैयारी कर रही कर ली हूँ। और इसमें मैंने क्या किया है कि जो पाउडर आते हैं गुलाब जामुन के, मैंने उसे ले लिया है। चाल करके आप ले लीजिए, क्योंकि उसमें कुछ दाने दाने जैसे होते हैं जो नहीं अच्छे से वो जब हम लोग गुलाब जामुन का डो बनाते हैं तो मिल पाता है, तो चाल ज़रूर लीजिएगा। तो मैंने इसे ले लिया है और जितना मैंने लिया है पाउडर गुलाब जामुन रिमिक्स का, उसी के हाफ में आप देखिए मैंने खोया और पनीर ले लिया है। तो खोया थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में मैं ली हूँ पनीर से, तो आप उसे कम भी रख सकते हैं, बराबर मात्रा में भी रख सकते हैं। आ, कोई ऐसा नहीं है कि ख़राब बन जाएगा अगर कम ज़्यादा होगा तो। आ, तो इस तरह से आप रेशियो में ले करके और अगर आप बनाएंगे तो बहुत अच्छे से गुलाब जामुन बनता है। तो सारे को मैं एक बर्तन में ले करके और इस तरह से डाल ली हूँ और इन सभी को मैं अच्छे से मिक्स करूँगी, है ना। मैं बिना दूध डाले अभी यहाँ पे मिक्स कर रही हूँ, बहुत ज़रूरी है ये चीज़ करना। तो इससे क्या होता है ना कि बहुत अच्छे से सब एक दूसरे में मिक्स हो जाता है। उसके बाद मैं देखिए अब दूध से लगाऊंगी डो को, तो इस तरह से मिला लीजिए। तो ये मैंने डो को मिक्स कर लिया है और इसमें मैं दूध थोड़ा थोड़ा डालूंगी और मिक्स करूंगी। मैं थोड़ा थोड़ा ही दूध डाल करके मिक्स कीजिए, एक ही बार में ज़्यादा मत डालिए, तो उससे आप बहुत अच्छे से डो को लगा पाएंगे। और जब तक ये स्मूथ डो ना हो जाए तब तक थोड़ा थोड़ा दूध डाल करके इस तरह से गूंद लेना है, है ना। तो ये देखिए मैं गूँथ के एक मलमल के कपड़े से उसको भिंगा दी हूँ और मैं ढक करके इसे 10 मिनट के लिए छोड़ दी। और इधर मैंने चाशनी चढ़ा दिया है, है ना, लगभग मेरी चाशनी होने वाली है। तो गैस को यहाँ मैं तेज़ करूँगी। और थोड़े से चाशनी मेरे पहले वाले रसगुल्ले के भी बचे हुए थे जो चार पाँच दिन पहले मैं बनाई थी किट्टी के लिए, उसे भी मैंने मिक्स कर दिया था। यहाँ पे इलायची जो मैं कुटी हुई थी उसे एक चम्मच डाल दी हूँ और बस बंद कर दूँगी। तो ये देखिए कुछ मैंने गोले इस तरह से बना करके रख लिया। और यहाँ पे तेल जो है वो मीडियम गर्म है और आंच को मैं एकदम स्लो रखी हूँ, आप देख रहे होंगे। और एक एक गोले मैं करके इस तरह से डाल दूंगी। पहले मैं एक गोला देखी होंगी, निकाल करके मैंने देख लिया है कि फ्राई ठीक से हो रहा है कि नहीं, तो सारे गोलों को डाल दूंगी मैं। और डालने के बाद यहाँ पे आपको अभी कलछी नहीं लगानी है, बस अभी छोड़ देना है जब तक ये ऊपर ना आ जाए। मैं पहले भी आपको बताई हूँ, अगर आपका मन करे तो हल्का जब कलर हो तभी आप बना निकाल लीजिए, क्योंकि लगभग सात से आठ मिनट लगते हैं एक स्लॉट को सेके जाने में। सात आठ मिनट से कम नहीं लगते हैं, क्योंकि एकदम धीमी आंच पे या मीडियम स्लो पे इसे सेका जाता है। और इस तरह से सारे को मैं निकाल लूँगी।
तो ये देखिए, मैं सारे रसगुल्ले को तल करके निकाल ली हूँ और मैं चाशनी में डाल रही हूँ। चाशनी यहाँ पे अभी मीडियम गर्म है और रसगुल्ले भी अभी गर्म ही हैं, तो इस तरह से डाल करके सारे रसगुल्लों को और मैं छोड़ दूँगी। ये एक दो घंटे में ही रस को ऑब्जॉर्व कर लेता है, लेकिन अभी मैं रात में बना दी ताकि अच्छे से मेरे सुबह में मैं फ्री रहूँ। और अब मुझे नहीं लग रहा है कि मैं ज़्यादा देर जाग पाऊँगी, क्योंकि इसे बनाते बनाते लगभग दो ढाई बज चुके हैं और सुबह भी जल्दी उठना है, क्योंकि मैंने अभी तक गुजिया भी नहीं बनाया, तो दही बड़े और गुजिया का काम मैं सुबह दिन में करूँगी। तो बस इस तरह से मैं इसे सभी को डाल करके ढक करके और रख दे रही हूँ। कल मिलती हूँ। सो गुड मॉर्निंग फैमिली, और नए दिन की शुरुआत हो गई है। रात में मैं सो गई थी, तो अभी मैं दही बड़े बनाना स्टार्ट कर दी हूँ। उड़द दाल को मैं पीस करके और इसे फेंट रही हूँ। तो इस तरह से सात आठ मिनट तक खूब अच्छे से मैं इसे फेंट लूँगी पहले। तो ये देखिए, मैंने इसे फेंट लिया और ये कलर भी चेंज हो गया है, एकदम वाइट हो गया है और हल्की हो गई है। यहाँ पे मैं एक कटोरी पानी ली हूँ और उसमें मैं थोड़ा सा बैटर को डाल के अभी देखूँगी। ये अगर ऊपर, हाँ देखिए ऊपर तैर रहा है, अगर ऊपर तैर रहा है it means आपका बैटर अच्छे से रेडी हो गया है तलने के लिए। और ये मैं उसमें जीरा डाल दी हूँ और एक चम्मच नमक डाल दी हूँ और मैं कुछ नहीं डालती हूँ और इन चीज़ों को मैं मिक्स कर लूँगी। तो ये देखिए बैटर मैंने मिक्स कर लिया। इधर तेल भी मैं गर्म होने के लिए चढ़ा दी हूँ और आंच को कम ही रखना है और पानी के हाथों से आप बड़ों को अपने साइज के जो भी लगे आपको छोटा या बड़ा बनाना है उसके अकॉर्डिंग तेल में यहाँ पे डाल दीजिए और जितने तेल में अट पाए उतने बड़ों को आप यहाँ पे डाल करके अभी छोड़ दीजिए, मतलब डाल करके थोड़े देर अभी तेल में रहने दीजिए। और ये देखिए मैंने दो तीन मिनट तक कम आंच पे ही छोड़ दिया था। ये साइज में डबल हो गई लगभग और इसे अब मैं पलट रही हूँ और इसे गोल्डन होने तक इसी तरह से सारे बड़ों को मैं तल करके निकाल लूँगी। तो इस तरह से मैंने सारे बड़ों को तल लिया है और मैं अब गर्म पानी करूँगी और गर्म पानी में बड़ों को डाल दूँगी। तो गर्म पानी में मैंने नमक और हींग डाला और बड़ों को डाल दिया और अब इसे 10 मिनट के लिए छोड़ दूँगी। तो ये दही को मैंने फेंट लिया और थोड़ी सी पिसी चीनी डाली और अच्छे से फेंट लीजिए और बड़ों को पानी से निकाल कर निचोड़ दीजिए उसे अच्छे से तलहटी के दबाव से और बड़ों को डाल दीजिए इसमें और अभी ढककर 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। तो ये देखिए मेरे रसगुल्ले कितने अच्छे बन करके तैयार हो गए हैं। इसमें रस बहुत अच्छे से चला गया है और बहुत ही सॉफ्ट बन करके ये तैयार हुआ है। और ये दही बड़े हैं जिसे मैंने सर्व किया है। आ, इस पे मैं जो सोंठ की चटनी बनाई थी वो डाली, फिर मैं जो मसाले बनाए थे वो भी डाल दिए हैं और अनार के कुछ दाने डाल करके मैंने सर्व किया है इसे। आप अपने तरीके से सर्व कीजिए।
और अब मैं जा रही हूँ Gujiya बनाने के लिए, उसे भी मैं बना करके तैयार कर लेती हूँ। तो मैं Gujiya बनाने की तैयारी कर रही हूँ। तो मैंने खोया ले लिया है फिलिंग के लिए, पहले मैं बता रही हूँ, खोया ले लिया है, ये घर का ही खोया है। और चीनी पीसी हुई जो रखी थी वो ले ली, और यहीं पे नारियल का बूरा भी मैंने ले लिया, ये चिरौंजी, ये किशमिश, और इसी में मैंने इलायची जो मैं पहले से पीस करके रखी थी उसे भी मैं डाल ली हूँ। और इन अगर आप चाहें यहाँ पे ड्राई फ्रूट भी कट करके डाल सकते हैं, अगर आपका मन करे कि और भी ड्राई फ्रूट डालना है तो आप ड्राई फ्रूट कट करके डाल सकते हैं। मैं सिर्फ इसमें ड्राई फ्रूट में चिरौंजी और जो नारियल का बूरा होता है वही डालती हूँ। तो इस तरह से मैं सब फिलिंग को पहले मिक्स करके रख लूँगी। ये देखिए मैंने डो लगा लिया था और कपड़े से ढक के रख दी थी। डो के लिए कुछ नहीं करना है, बस मैदा लेना है। मैदा में सिंपल उसमें आधे के जी मैं मैदे का बनाई हूँ और इसमें मैं चार चम्मच लगभग घी डाल करके और इसे मैं अच्छे से गूंद ली थी। इसे बहुत ज़्यादा कड़ा भी नहीं, बहुत ज़्यादा मुलायम भी नहीं गूंथना है। और इस तरह से एक जैसी मैं लोइयों को काट करके पहले रख लेती हूँ। और काट लेने से इजी हो जाता है क्योंकि वन हैंड काम करना है तो आप ही को सब चीज़ देखना है। और यहाँ पे कटोरी में मैं पानी भी रख ली हूँ और यहीं पे स्लैब पे मैं लोइयों को बेल करके और छोटी-छोटी पूड़ियों की तरह मैं बना लूँगी। और यहाँ देखिए मैंने थोड़ी सी थिक ही रखी हूँ क्योंकि अगर चाशनी में मन हो तो चाशनी में डालिए। और ये जो मैंने Gujiya का मिश्रण बनाया था उसे एक से डेढ़ चम्मच डालिए, ज़्यादा नहीं डालिए क्योंकि फटने का डर रहता है। और पानी से किनारों को अच्छे से पानी से भिगा दीजिए और दोनों को पहले चिपका दीजिए, जो दोनों किनारे हैं चिपका दीजिए। और आराम से डालिए, फिलिंग ज़्यादा नहीं डालिए, नहीं तो वो फटने का डर रहेगा। और अपने हाथों से अच्छे से पहले किनारों को दबा के चिपका दीजिए। और इस तरह से आप इसके किनारों में डिज़ाइन बना लीजिए। उस मतलब दबाते जाना है, आगे बढ़ते जाना है, दबाते जाना है, आगे बढ़ते जाना है। अगर आपके पास सांचे हैं तो सांचे से भी बनाइए। मैं अभी इस तरह बना रही हूँ, बाद में मैं सांचों से भी बना करके रख लूँगी और सारे मैं इसी तरह से बनाते जाऊँगी। तो ये देखिए फिर से मैं दिखा दे रही हूँ, इस तरह से दबा करके दोनों किनारों को दबा दीजिए और बस एक तरफ दबाते जाइए, फिर किनारों में आइए, फिर दबाइए और इस तरह से Gujiya आप बना लीजिए। सांचे हैं तो इजी है, सांचे से बना लीजिए, है ना। इस वाले में थोड़ा फटने का कम चांस रहता है तो इसीलिए मैं इस तरह से भी बनाती हूँ और सांचों से भी कुछ बना लूँगी। तो मैं देखिए इस तरह से ये बन करके अच्छे लगते हैं देखने में। तो इस तरह से आप बना करके, और यहाँ तेल मैं चढ़ा दी थी गर्म होने के लिए। तो याद रखिएगा तेल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो फुटकी फुटकी टाइप की हो जाएगी। मीडियम गर्म होनी चाहिए और धीमी आंच पे मैं Gujiya को डाल के अभी छोड़ दूँगी। तो ये देखिए मैं इसे धीमी आंच पे ही, बेटा हल्ला नहीं करते, इसे मैंने धीमी आंच पे ही गोल्डन होने तक मैंने तल लिया, है ना। आ, कलर इस तरह से रखिए, आप चाहिए तो हल्का कम कलर, मतलब हल्का वाइट में भी निकाल सकते हैं। और इसी तरह से मैं सारे Gujiya को थोड़े थोड़े करके मैं तल लूँगी। और आज अभी जाना है होली होली में जीएम सर के मतलब आवाज़ पे हम लोग को बुलाया गया है। तो वहाँ के लिए भी तैयारी हो करनी है मतलब तैयार होना है मुझे। तो इस तरह से मैं गुजिया और भी है जो एक लॉट और बचा है, एक या दो लॉट बचा है, मैं निकाल लेती हूँ और वहाँ की मैं तैयारी करती हूँ। तो ये देखिए मेरे सारे मेन्यू बनके लगभग तैयार हैं, नमक पारे, शक्कर पारे, गुजिया, मसाले वाले नमक पारे। तो बाबू भी देखिए खाने के लिए आ रहा है और रसगुल्ले और दही बड़े मैं अलग रखी हूँ क्योंकि वो सूखे नहीं हैं। तो इस तरह से आप भी बनाइए और इन्जॉय कीजिए और मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वाले ब्लॉग में। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए।